Good morning my dear children. Today I am going to teach you ascending order. Ascending order को इंक्रीजिंग ऑर्डर भी कहते हैं। What do you mean by ascending order? It means moving from lowest value to highest value. It is also called ascending order. Means lowest value से हाईएस्ट वैल्यू की ओर मूव करना असेंडिंग ऑर्डर होता है। सिंपल वे में स्मॉल से बिग की ओर आगे बढ़ना असेंडिंग ऑर्डर होता है। देखो बच्चों, यहाँ पर हमने बहुत सी लीव्स यानी पत्तियाँ बनाई हैं। सबसे पहले सबसे स्मॉल लीफ है, फिर उससे बिग, फिर उससे बिग, देन फाइनली सबसे बिग। ये स्मॉल से बिग की ओर बढ़ रही है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखिए बच्चों, ये हमने सर्कल बनाए हैं, ठीक है। जैसे जैसे ये सर्कल बढ़ रहे हैं, ये हमारे नंबर्स भी बढ़ रहे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पर नंबर वन सर्कल है तो वो सबसे लोवेस्ट वैल्यू है वन और सबसे हाईएस्ट वैल्यू है नंबर फाइव। तो ये नंबर हमें स्मॉल से बिग की ओर बढ़ रहे हैं। नंबर वन सबसे स्मॉल है, उससे बिग नंबर टू, उससे बिग नंबर थ्री, उससे बिग नंबर फोर, उससे बिग नंबर फाइव। तो ये असेंडिंग ऑर्डर दिखा रहा है कि स्मॉल से बिग की ओर ये नंबर हमें बढ़ रहे हैं, ठीक है। असेंडिंग ऑर्डर में फॉरवर्ड काउंटिंग का यूज करते हैं। जैसे देखिए बच्चों, यहाँ पे फाइव टू नाइन है, ठीक है। मीन्स हमें फाइव से नाइन तक असेंडिंग ऑर्डर में नंबर लिखने हैं। तो हमें कैसे लिखेंगे देखिए, सबसे स्मॉल नंबर है नंबर फाइव, उससे बिग है नंबर सिक्स, उससे बिग है नंबर सेवन, उससे बिग है नंबर एट और लास्ट में सबसे बिग नंबर है नंबर नाइन। तो ये एक सीक्वेंस में लिखे हैं, ठीक है। एक सीक्वेंस में ये आगे बढ़ रहे हैं। कहीं पर ऐसा होता है बच्चों कि नंबर छोटे बड़े आगे पीछे लिखे होते हैं, एक सीक्वेंस में नहीं होते। वहाँ पर हम असेंडिंग ऑर्डर देखिए इस एक्सरसाइज की हेल्प से सीखेंगे। देखिए यहाँ पे लिखा है ascending order, write the following number in ascending order. ये जो नंबर दिए हुए हैं बच्चों, ये नंबर छोटे बड़े आगे पीछे लिखे हैं, इनको हमने असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो कैसे करेंगे देखिए, ascending order means the smallest number will come first. जो सबसे स्मॉल नंबर होता है वो असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले आता है।
और जो सबसे बिग होता है वो सबसे लास्ट में आता है, ठीक है? तो यहाँ पे सबसे स्मॉल नंबर कौन सा है? देखिए, चेक करिए। नंबर वन नंबर वन सबसे स्मॉल नंबर है तो उसको कट करके हम यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? अब बताइए थ्री सिक्स सेवन फोर में से सबसे स्मॉल नंबर है नंबर थ्री तो थ्री को कट करके थ्री यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है बच्चों? उसके बाद बताइए कौन सा है small number? Six seven four में से स्मॉल नंबर है नंबर फोर। फोर को कट करके फोर यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? कट इसलिए कर रहे हैं बच्चों ताकि आपको याद रहे कि ये नंबर हम यहाँ पर लिख चुके हैं, ठीक? अब सिक्स और सेवन में से स्मॉल नंबर बताइए। सिक्स स्मॉल नंबर है क्योंकि काउंटिंग में सेवन से पहले सिक्स आता है, ठीक है? तो सिक्स को कट करके सिक्स यहाँ पर लिखेंगे और लास्ट में बचा है नंबर सेवन, तो सेवन को यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? तो ये नंबर मिल गए हमें असेंडिंग ऑर्डर में one three four six seven. सबसे पहले सबसे स्मॉल है और सबसे लास्ट में सबसे बिग नंबर है, ठीक है? नेक्स्ट देखिए eight five six two nine में से सबसे स्मॉल नंबर कौन सा है? नंबर टू। टू को कट करके टू यहाँ पर लिखेंगे। After that number five, number five उससे स्मॉल नंबर है, ठीक है? तो फाइव को कट करके फाइव यहाँ पर लिखेंगे। अब एट सिक्स नाइन में से स्मॉल नंबर कौन सा है? नंबर सिक्स। सिक्स को कट करके सिक्स यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? अब एट और नाइन में से स्मॉल नंबर है नंबर एट। एट को कट करके एट यहाँ पर लिखेंगे और लास्ट में बचा है नंबर नाइन, तो नाइन का नाइन यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है बच्चों? ये नंबर है two five six eight nine, ठीक है? नेक्स्ट देखिए twelve fourteen ten eighteen sixteen में से सबसे स्मॉल नंबर कौन सा है? नंबर टेन। टेन को कट करके टेन यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? उसके बाद बताइए स्मॉल नंबर कौन सा है? देखिए चेक करिए, फिर है नंबर ट्वेल्व। ट्वेल्व को कट करके ट्वेल्व यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? उसके बाद बताइए स्मॉल नंबर बताइए फोर्टीन एटीन सिक्सटीन में से सबसे स्मॉल नंबर है नंबर फोर्टीन। फोर्टीन को कट करके फोर्टीन यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? अब एटीन और सिक्सटीन नंबर बचे हैं, इसमें से बताइए स्मॉल नंबर कौन सा है इन दोनों में से? नंबर सिक्सटीन।
सिक्सटीन को कट करके सिक्सटीन यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है? लास्ट में बचा है एटीन, तो एटीन का एटीन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है? तो ये नंबर है ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, ठीक है? बच्चों, असेंडिंग ऑर्डर आने के लिए आपका स्मॉल और बिग का कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होना चाहिए, तभी आप असेंडिंग ऑर्डर को अच्छे से कर पाओगे। आप ये असेंडिंग ऑर्डर अच्छे से सीख गए होंगे। अब आप ये एक्सरसाइज अपनी नोटबुक में करिएगा और इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करिएगा। ओके बच्चों, thank you.